जय श्री श्याम स्टूडेंट्स, तो कैसे हैं आप सब? I hope सब फिट एंड फाइन होंगे। This is your educator Sakshi Dua, welcomes you to class 12th grooming education. तो यहाँ पर बच्चों हम लोग बात करने वाले हैं उस न्यूज़ के बारे में जो कि आजकल सर्कुलेट हो रही है, टेलीग्राम चैनल्स पे सर्कुलेट हो रही है, यूट्यूब चैनल्स पे यूट्यूबर्स जो हैं वो सर्कुलेट कर रहे हैं, एंड इवन नेट पे सर्कुलेट बहुत ही तेज़ी से हो रही है कि CBSE के जो बोर्ड exams हैं जो ईयर 2024 में होने वाले हैं वो पोस्टपोन हो गए हैं। तो इस वीडियो में बेटा हम लोग बात करेंगे कि क्या ये न्यूज़ जो सर्कुलेट हो रही है कि CBSE के जो बोर्ड exams हैं वो पोस्टपोन हो गए हैं, वो रियल है या फिर फेक है। तो आइए बात करते हैं। देखिए बेटा, मैं यहाँ पे बात कर रही हूँ उन सारे स्टूडेंट्स के बारे में those who belongs from the academic session 2023 to 2024, यानी कि मैं बात कर रही हूँ उन सारे स्टूडेंट्स के बारे में जिन्होंने अपने बोर्ड exams देने हैं इन द ईयर 2024। ठीक है, मैं यहाँ पर बात करने वाली हूँ सारे वो क्लास 10th के स्टूडेंट्स और क्लास 12th के स्टूडेंट्स के बारे में जो पर्टिकुलर एकेडमिक सेशन 2023 टू 2024 से बिलोंग करते हैं और उनके बोर्ड exams कंडक्ट किए जाएंगे इन द ईयर 2024। तो यहाँ पर बच्चों मैं आपको बता दूं कि ये जो भी न्यूज़ सर्कुलेट हो रही है regarding the postponement of your CBSE board exams और you can say regarding the delay of your CBSE board exams, totally fake है। अब मैं ये कैसे दावा कर सकती हूँ कि ये टोटली फेक है? वो इसलिए क्योंकि बेटा अगर कोई इतनी बड़ी चीज़ होती है कि CBSE ने अपने बोर्ड exams को पोस्टपोन करना है तो CBSE डेफिनेटली अपने वेबसाइट के थ्रू एक सर्कुलर सर्कुलेट करके ज़रूर हमें बता देता है। ठीक है, इंफॉर्मेशन मिल जाती है। और ऐसी कोई भी इंफॉर्मेशन CBSE की वेबसाइट पर अवेलेबल नहीं है। ऐसा कोई भी circular regarding the postponement of CBSE board exams CBSE की वेबसाइट पर नहीं है। अगर आप ये देखना चाहते हैं तो आप ये खुद भी देख सकते हैं। CBSE की वेबसाइट आप सबको पता है कि वो है cbse.gov.in। आप इसको ओपन करिए CBSE की वेबसाइट को, एकेडमिक वेबसाइट पर जाइए और वहां पर सर्कुलर्स का एक कॉलम आता है, सर्कुलर्स का कॉलम पे क्लिक कर लीजिए और वहां पर आप देखेंगे कोई भी सर्कुलर आउट नहीं है ऐसा जिसमें CBSE ने ये बोला हो कि CBSE board exams को पोस्टपोन कर रहा है। ठीक है, अब यहाँ पर क्वेश्चन ये आता है कि फिर मैम CBSE कब एग्जाम कंडक्ट करेगा? तो बेटा ये मैं आपको बता दूं कि CBSE ने पहले ही सेशन के राउंड ऑफ स्टार्टिंग में ही बता दिया था कि CBSE 2024 में जो भी बोर्ड exams कंडक्ट करेगा वो करेगा अराउंड मिड ऑफ फरवरी में।
ठीक है, यानी कि फिफ्टींथ फरवरी 2024 से सीबीएसई के बोर्ड एग्जाम स्टार्ट हो जाएंगे। साथ ही में सीबीएसई ने ये भी बताया था कि ये जो एग्जाम्स हैं ये चलेंगे अराउंड 55 डेज, 55 डेज तक सीबीएसई के ये एग्जाम्स चलते रहेंगे। अब यहाँ पर मैं आपको बता दूं, सीबीएसई ने बताया है कि क्लास टेंथ के जो एग्जाम्स हैं वो फिफ्टींथ फरवरी से स्टार्ट हो जाएंगे, फिफ्टींथ फरवरी 2024 में स्टार्ट हो जाएंगे और ट्वेंटी फर्स्ट मार्च 2024 तक चलेंगे। ठीक है, और जो क्लास ट्वेल्थ के एग्जाम्स हैं वो स्टार्ट हो जाएंगे सेवनटीन्थ फरवरी 2024 में और ये टेंथ अप्रैल 2024 तक चलेंगे। हालांकि ये डेट्स तो हम टेंटेटिव बोल सकते हैं, मतलब इन द सेंस कि वन टू टू डेज ऊपर नीचे हो सकते हैं, बट, बट राउंड ऑफ ये डेट्स रहने वाली हैं आपके स्टार्टिंग ऑफ बोर्ड एग्जाम्स की and end of board exams की। और इसमें सीबीएसई ने अभी तक कोई चेंजेस के रिगार्डिंग कोई सर्कुलर नहीं निकाला है। इन केस अगर सीबीएसई इसको पोस्टपोन करती भी है तो सर्कुलर जरूर आउट करेगी और जैसे ही आउट होगा हमारे चैनल पर आपको डेफिनेटली इन्फॉर्म कर दिया जाएगा। तो हमारा चैनल आपको बिल्कुल वो वाली अपडेट्स देगा जो रियल है। फेक पे हम बिलीव नहीं करते, हम नहीं चाहते कि हम आपको कोई भी ऐसी फेक इन्फॉर्मेशन दें जिससे कि आप लोगों का कोई भी लॉस हो। तो यहाँ पर गाइस मैं आपको ये बोलना चाहूंगी कि अगर आपको कोई भी रियल अपडेट्स चाहिए तो हमारे चैनल को जल्दी से सब्सक्राइब कर लीजिए। साथ ही में हमारा चैनल जनरेट करता है बढ़िया बढ़िया कंटेंट फॉर क्लास 12 स्टूडेंट्स जो कि कॉमर्स स्ट्रीम से बिलोंग करते हैं। So we are generating the content for business studies, economics and accountancy for class 12th। तो देर किस बात की बेटा, जल्दी से हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए अगर आप क्लास ट्वेल्थ कॉमर्स के स्टूडेंट हैं। तो यहाँ पर गाइज आई होप ये वीडियो आपको काफ़ी यूजफुल रहेगी और यहाँ पर मैं इस सेशन को एंड करना चाहती हूँ। मिलते हैं हमारे नेक्स्ट सेशन में। Till then bye bye, take care, जय श्री श्याम।